दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि हम फ्यूचर को बाय करते हैं और ऑप्शन को बाय करते हैं, तो दोनों क्या सेम है? अगर दोनों सेम नहीं है तो दोस्तों हमें किस में बेनिफिट ज़्यादा होता है वो हम आज जानने वाले हैं। और दोस्तों ये भी रहेगा कि अगर हम फ्यूचर की जगह ऑप्शन को बाय कर लें तो हमें क्या बेनिफिट हो सकते हैं। दोस्तों सब कुछ हम देखने वाले हैं, बहुत ही लर्निंग वीडियो होने वाला है, तो दोस्तों बने रहिए। दोस्तों जैसे कि यहाँ हमने banknifty का फ्यूचर ऐड किया हुआ है, कुछ ऑप्शन भी ऐड किए हुए हैं। पहले हम जान लेते हैं हमने क्या क्या ऐड किया है, ठीक है। तो जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं कि ये जो है banknifty इंडेक्स है, ठीक है, ये banknifty का फ्यूचर है मार्च का, और ये हमने एक ऑप्शन ऐड किया हुआ है छियालीस हज़ार का कॉल ऑप्शन जो कि इन द मनी है, ठीक है। और एक हमने ये सैंतालीस हज़ार का कॉल ऑप्शन भी ऐड किया है जो भी इन द मनी है, ठीक है। बट ये डीप इन द मनी है, ये normal in the in the money है, ठीक है। तो हमने क्यों ऐड करें ये हम बिल्कुल डिटेल में जानने वाले हैं। पहले दोस्तों हम फ्यूचर की बात कर लेते हैं। दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा, अगर हम फ्यूचर को बाय करते हैं तो क्या होता है कि अगर फ्यूचर जैसे कि अभी सैंतालीस हज़ार छः सौ पैंसठ पे है, अगर ये फ्यूचर पहुंच कर ये चला जाए सैंतालीस हज़ार सात सौ पे, तो दोस्तों हमें कितने पॉइंट्स का प्रॉफिट होगा? हमें सीधे सीधे थर्टी फाइव पॉइंट्स का प्रॉफिट दोस्तों यहाँ होने वाला है, ठीक है। फ्यूचर में जितने पॉइंट ऊपर जाएगा उतना प्रॉफिट है, जितने पॉइंट नीचे जाएगा उतना हमारा लॉस है। ये होती है सिंपल बात फ्यूचर की कि एक पॉइंट बढ़ेगा तो हमें एक पॉइंट का प्रॉफिट होगा। और जैसे कि पंद्रह का लॉट होता है फ्यूचर में भी दोस्तों, जैसे कि फ्यूचर में भी पंद्रह का लॉट होता है, तो अगर ये सौ पॉइंट भागता है तो इट मीन्स हमें प्रॉफिट होता है पंद्रह सौ रुपये का, ठीक है, अगर हम एक लॉट में फ्यूचर को बाय करते हैं। और अगर हम फ्यूचर को एक लॉट में बाय करते हैं banknifty का, तो दोस्तों हमें लगभग लगभग यहाँ एक लाख से डेढ़ लाख रुपये यहाँ लगते हैं, one point five lakh rupees एक लॉट बाय करने में, ठीक है। ये हमने जाना फ्यूचर के बारे में। और दोस्तों जैसा कि आपको पता है, अगर हम ऑप्शन को बाय करते हैं तो हम उसे सस्ते में बाय यहाँ कर पाते हैं। वो डिपेंड करता है कि आप कौन सा ऑप्शन बाय कर रहे हैं। अगर आप हंड्रेड रुपीज़ का बाय करेंगे तो वहाँ आपको मात्र लगने वाले हैं पंद्रह सौ रुपये। अगर आप हंड्रेड रुपीज़ का बाय करेंगे तो केवल आपके पंद्रह सौ रुपये लगेंगे, क्योंकि पंद्रह का लोट होता है, ठीक है। अगर आप दो सौ रुपये वाला बाय करेंगे तो आपके यहाँ तीन हज़ार रुपये लगेंगे। तो हम कम प्राइस में, कम पैसे में ऑप्शन को बाय कर पाते हैं। बट दोस्तों अब यहाँ बात आती है कि हमें प्रॉफिट किस में ज़्यादा होगा। बट दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि फ्यूचर में ही प्रॉफिट होने वाला है, क्योंकि जो फ्यूचर भागेगा उतने पॉइंट्स हमें मिलने वाले हैं। बट ऐसा ऑप्शन में नहीं होता, क्योंकि ऑप्शन जो है कई चीज़ों पर डिपेंड करता है, तो उसकी जो प्रीमियम है उस लेवल से नहीं भागते हैं जैसा कि ऑप्शन भागता है। बट दोस्तों अब बात आती है क्या हम फ्यूचर की जगह ऑप्शन को बाय करें और हमें उतना ही प्रॉफिट हो लगभग लगभग सेम। तो दोस्तों ऐसा हमें हम कर सकते हैं, पर उसके लिए हमें deep in the money option को बाय करना होगा। और दोस्तों जैसा कि अगर हम डीप इन द मनी को बाय करेंगे तो हमारा जो पैसा है वो भी कम यहाँ लगने वाला है, ठीक है। अगर मान लेते हैं एक हज़ार रुपये का वाला हम ऑप्शन को बाय करते हैं तो हमारे यहाँ पंद्रह हज़ार रुपये में दोस्तों हम यहाँ बाय कर लेते हैं ऑप्शन को, ठीक है। तो पहले हम थोड़ा कुछ कंपेयर करते हैं, उसके बाद दोस्तों हम डिटेल में जानेंगे, ठीक है। तो दोस्तों ये हमने फ्यूचर का चार्ट ओपन कर लिया है, जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं ये हमने फ्यूचर का चार्ट ओपन किया है, ठीक है। अगर आप देखें कि ये हमारा एक मार्च का हमने चार्ट ओपन किया है, अगर हम इस कैंडल में देखें, इस वाली कैंडल में, ठीक है, जो कि दो बजे वाली कैंडल है, फिफ्टीन मिनट का चार्ट दोस्तों लगाया। अगर पंद्रह मिनट में ये इसने कितना मूव किया पहले हम इसे देखेंगे, ठीक है। तो पहले हम इसे देख लेते हैं, यहाँ हम जाते हैं तो हम दो बजे वाली कैंडल में दोस्तों यहाँ देखते हैं, इस वाली कैंडल में देखेंगे इसका हाई और लो क्या था, ठीक है। तो हमें सिंपल क्या करना है, इस कैंडल पे क्लिक कर देना। तो आप यहाँ देख पा रहे हैं कि यहाँ हाई लो दोस्तों आपको यहाँ शो हो रहा है। इसका हाई है सैंतालीस हज़ार चार सौ छियासी का और लो है सैंतालीस हज़ार तीन सौ उनचास का। इट मीन्स इसने कितना मूव किया है दो बजे, तो इसने पंद्रह मिनट में दोस्तों मूव कर लिया है सैंतालीस तीन सौ पचास से राउंड फिगर में ले दो सैंतालीस चार सौ पचासी तक, ठीक है। तो इसने मूव किया है वन थर्टी फाइव पॉइंट्स का मूव पंद्रह मिनट में फ्यूचर ने। दोस्तों याद रखना फ्यूचर ने यहाँ एक सौ पैंतीस पॉइंट मूव किया है। अब हम ऑप्शन में देखते हैं कि दो बजे पंद्रह मिनट की कैंडल ने कितना मूव किया है। दोनों में देखेंगे इन द मनी में और डीप इन द मनी, दोनों ही देखने वाले हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये हमने चार्ट ओपन कर लिया फोर्टी सिक्स थाउजेंड का कॉल ऑप्शन का, ठीक है, वीकली का। तो हम देख रहे हैं यहाँ पर दो बजे की कैंडल, एक तारीख की कैंडल जो दो बजे ही हुई थी, तो उसका ओपन हाई देखेंगे तो हम सीधे यहाँ पे क्लिक करते हैं तो यहाँ आपको इसका हाई एंड लो दिख जाता है। तेरह सौ छप्पन का दोस्तों इसने हाई लगाया और बारह सौ तैंतीस का इसने लो लगाया। अगर हम इसके पॉइंट्स देखें तो इसने कितना मूव किया है लो से हाई तक, तो लो से हाई तक इसने मूव किया बारह सौ पैंतीस से बारह सौ तेरह सौ पचपन, ठीक है। तो यहाँ हमें एक सौ बीस पॉइंट मिले हैं, एक सौ बीस। अगर हम फ्यूचर की जगह इस ऑप्शन को बाय कर लेते तो दोस्तों फ्यूचर में मिले थे हमें एक सौ पैंतीस पॉइंट, बट यहाँ हमें मिल रहे हैं एक सौ बीस पॉइंट, जबकि हमने फ्यूचर में पैसा लगाया था डेढ़ लाख रुपए या एक लाख से ज़्यादा लगाया था, बट हमने यहाँ लगाया है बीस से बाईस हज़ार के बीच में यहाँ पैसा लगाया और यहाँ हमें इतने पॉइंट्स यहाँ मिल रहे हैं एक सौ बीस पॉइंट, केवल पंद्रह पॉइंट यहाँ कम मिले हैं, ठीक है। कम पैसे में ज़्यादा हमने अर्न कर लिया। अब दोस्तों दूसरे ऑप्शन को भी देख लेते हैं। तो दोस्तों हमने यहाँ पे चार्ट ओपन कर लिया फोर्टी सेवन थाउजेंड के कॉल ऑप्शन का, मतलब जब ये एट द मनी था उस टाइम का हमने चार्ट ओपन किया है। जब एक तारीख को ये सैंतालीस हज़ार के आसपास था उस टाइम का हमने Option Buy किया, मतलब एट द मनी हम बाय करते हैं तो क्या होता है। तो यहाँ पे हम देखते हैं एक तारीख की कैंडल दो बजे की, ठीक है। तो यही कैंडल है ये वाली, इसकी हम डिटेल देख लेते हैं इसने कितना मूव किया था। इस पर हमने क्लिक किया तो इसका दोस्तों लो देख रहे हैं आप फाइव हंड्रेड का लो है और पाँच सौ बयासी का इसका हाई है, ये आपको दिख रहा है, ठीक है। तो इसने कितना मूव किया एट्टी पॉइंट का।
तो इसने भी कम नहीं किया है, बट हमारा यहाँ पैसा काफ़ी कम लगा है, ठीक है, क्योंकि ये 500 के आसपास का है। तो यहाँ भी पैसा हमारा बहुत ही कम लगा है, यहाँ हमारे साढ़े सात हज़ार रुपये या आठ हज़ार रुपये में काम हो गया था, ठीक है। तो आप यहाँ देख रहे हैं कि अगर हमें फ्यूचर की तरह पॉइंट्स चाहिए तो हम डीप इन द मनी में दोस्तों जा सकते हैं, मतलब हज़ार पॉइंट अगर हम जाते हैं तो एटलीस्ट हमें जितने पॉइंट मार्केट मूव करेगा उतना ही पॉइंट हमें यहाँ मिल सकते हैं। तो अगर आप इन द मनी में काम करेंगे, तो अगर आप फ्यूचर में काम करते हैं तो आप इसकी जगह ऑप्शंस को बाय कर सकते हैं कम प्राइस पर। तो आज की वीडियो में दोस्तों मैंने आपको यही बताया है कि फ्यूचर की जगह हम ऑप्शन का भी यूज़ कर सकते हैं। बट दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि फ्यूचर में कोई प्रीमियम डिके नहीं होता, बट ऑप्शंस में होता है। बट जैसे कि हम इन द मनी बाय करेंगे इस टाइप का, तो उसके जो प्रीमियम है थोड़े कम गलेंगे, बहुत ही कम, ठीक है। तो हम फ्यूचर की जगह ऑप्शन को भी यूज़ कर सकते हैं, जैसा कि हमने डेटा में देखा। तो इन फ्यूचर अगर आप ऑप्शन में या सॉरी फ्यूचर में ट्रेड करते हैं तो एक बार इन द मनी ज़रूर ट्राई कीजिएगा कि आपको कितने पॉइंट्स यहाँ मिल रहे हैं। तो दोस्तों यही था हमारा कि हमने कंपेयर किया फ्यूचर को ऑप्शन से कि किस जगह हम फ्यूचर की जगह कौन सा ऑप्शन यूज करना है। तो इन द मनी में जाइए तो आप बेहतर पॉइंट्स यहाँ निकाल पाएंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही था, फिर मिलेंगे नई वीडियो से। आज के लिए धन्यवाद।